Hello kids, hope you all are fit and fine and washing your hair properly. Children, आज हम एक craft बनाने जा रहे हैं. और वो craft हम इसकी help से बनाएंगे. So first of all, tell me कि यह क्या है. नाम बताईए. What is the name of this? बताईए. Yes, this is potato. क्या है यह? यह potato है. और यह बच्चो वेजिटेबल होता है. क्या होता है? यह एक वेजिटेबल है. इसकी सबजी तो सबको पसंद होगी न? हाँ, तो आज हम एक craft बनाएंगे. अब वो भी आपको पसंद आएगा. Hope, you are excited to know कि मैडम क्या बनाने जा रही है? Yes, तो आज हम potato की help से हम red bugs बनाएंगे. क्या बनाएंगे? Red bugs. अब आप सोच रहे होंगे कि मैडम potato की help से red bugs कैसे बनाएंगे? So, start करें हम. Are you ready? Okay, children. First of all, आप इस potato को knife के help से, चाकू के help से cut करेंगे. ठीक? आप खुद मत करिएगा. अपने किसी बड़े से या पैरेंट से करवाईएगा. और आप उसे ऐसे बीच से काटेंगे. Clear? ऐसे बीच से cut कर देंगे. इस तरह से. Clear, children? ठीक है? अब पोटेटो के साथ हमें कुछ कलर्स भी चाहिए. तो कलर्स में हम क्या लेंगे? ये. ये है फैबरिक कलर. क्या है ये? फैबरिक कलर. और ये रेड कलर का है. फैबरिक, रेड कलर. ये मार्केट में आपको इजी मिल जाएगा. ठीक? तो हम और ये है वाइट फैबरिक कलर. क्या है white and red दो fabric color आपको लेने है red and white clear चल रहे अब हम इस color को खोल के इस तरह से plate पे डाल लेंगे clear चल रहे अब जो potato हमने cut किया था एक simple paper आपका drawing copy होगी आप उस पे भी करेंगे या एक A4 size paper ले सकते हैं ठीक है उस पे आ इस तरह से जो potato cut किया था उसे color में dip करेंगे इस तरह से देखिए हमने dip कर लिया color clear अब इस को इस potato को इस A4 size paper पे या जिस पे भी आप कर रहे हैं उस पे ऐसे रख कर प्रेस करेंगे चारो तरब से देखिए फिर again करेंगे फिर और करेंगे फिर एक बार हम इसे dip कर लेंगे देखिए डिप करने के बाद फिर हम प्रेस कर लेंगे इस तरह से हम five six time पेपर में प्रेस कर लेंगे clear चल रहे हैं उसके बाद हम इसे थोड़ी देर सूखने के लिए रख देंगे जब ये इसको सूख जाएगा ड्राई हो जाएगा तो ये कुछ ऐसा दिखेगा देखिए मैंने इसे पहले से ही सुखा के रखा हुआ है ये कुछ ऐसा दिखेगा clear ये देखिए ऐसे करने पर ये हाथ पे नहीं लगेगा जब ये ड्राई हो जाएगा तब हमें black marker से या black sketch से हम या तो black marker यूज़ करेंगे या तो black sketch उससे क्या करेंगे पहले हम देखिए ऐसे सीधी line खीच लेंगे उसके बाद उपर से half circle उसके बाद ऐसे than as clear औफिर हम यहां इस तरह से dots बना लेंगे hope you like this children इसी तरह हम सारे उसमें कर लेंगे half circle again dots clear इसमें भी हम कर लेंगे ऐसे ही hope children यहां तक आपको clear हो गया होगा कि कैसे करना है clear children देखिए अब इस तरह से करेंगे जब आप इस तरह से इसको prepared करेंगे तो कुछ figure इस तरह से बन कर सामने आएगा उसके बाद क्या करना है आपको white fabric color लेना है white fabric color white fabric color ले लिया आप पेल ले लिजेगा पैंसिल ले लिजेगा या कोई भी चीज जो पॉंटेड हो ठीक है उसको कलर में ऐसे डिप कर दीजेगा देखिए सो बच्चो किसी भी पॉंटेड चीज से हम इस तरह से डिप कर लिए उसके बाद हम इस red bug में आईज बनाएंगे कैसे यहाँ छोटा सा यहाँ clear देखिए इस तरह से मैम ने white color पे डिप किया और दो dots ऐसे बना दिए अब यह आपका red bug तयार है hope children you like this craft and enjoy this so आप आप इसे खुद से बना कर practice करिए thank you